कॉपी करने की तो कोशिश की गई है लेकिन हो नहीं पाया। किसी महान लोगों ने कहा है कि नकल करने के लिए भी अकल की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ तो
क्या कर रहा है यार तू? मजाक है क्या?
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
तो दोस्तों मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज हम लोग आ गए एक और मूवी के रिव्यू लेके, और ये मूवी है kabzaa, जो kannada इंडस्ट्री की है, जिसे पैन इंडिया का माल बना के पेश किया जा रहा है। इसका बजट अस्सी करोड़ रुपए है। इसके डायरेक्टर है आर चंद्रू, जिन्होंने इसे kgf से तुलना करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इसका कलर टोन, इसका बैकग्राउंड, इसका लुक, सब कुछ kgf से हूबहू कॉपी लगता है। और लोगों ने सही कहा था जब इसका ट्रेलर आया था कि kgf की सस्ती कॉपी है, लेकिन मुझे तो लगता है ये उस लायक भी नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आ जाते हैं इस मूवी के स्टोरी के बारे में। मूवी अंग्रेजों के समय चल रही होती है। कुछ लोग उस वक्त आज़ादी के लिए लड़ लड़ रहे होते हैं और कुछ लोग गैंगस्टर बन जाते हैं। हमारा हीरो पहले पुलिस में काम करता है, लेकिन बदला लेने के लिए वो गैंगस्टर बन जाता है। इस मूवी में पूरी तरीके से आपको उसको बता दिया जाएगा कि हमारा हीरो क्यों गैंगस्टर बनता है। जब गैंगस्टर बनता है तो उन्हें रोकने के लिए एक सरकारी अफसर आता है, और इस रोल के लिए सुधीर किच्चा ने छोटा सा कैमियो किया है इस मूवी में। मूवी की स्टोरी बांध के रख नहीं पाती। मूवी का जो पहला हाफ है वो बहुत स्लो है, दूसरा जो है वो ठीक है। मूवी में कैरेक्टर आते रहते हैं, जाते रहते हैं, मरते रहते हैं, पता ही नहीं चलता है, कैरेक्टर का बैकग्राउंड ही नहीं पता चलता है कि क्यों आए और क्यों गए। और इसमें मार काट का इतना ढेर सारा बी जी एम आई डाल दिया है कि आपको एक समय लगता है कि ये ओवर हो रहा है, वो बी जी एम आई आपको पसंद ही नहीं आएंगे। अब आ जाते हैं इस मूवी के म्यूज़िक के बारे में, जिसे दिया है रवि बसर ने, जिन्होंने kgf फ्रेंचाइजी में भी अपना म्यूज़िक दिया है। लेकिन इस मूवी में उनका म्यूज़िक उतना अच्छा नहीं, बी जी एम आई जो है बहुत ओवरलोडेड है, उतना मज़ा नहीं आता। और जो हिंदी गाने हैं उनको सुन के तो आप अपना सर पकड़ लेंगे कि क्या है, क्या बज रहा है, आप डिस्टर्ब हो जाएंगे इस आ, हिंदी गाने सुन के। इस मूवी का एक एक और ख़राब पॉइंट है जो कि इसका वी एफ एक्स है। वी एफ एक्स भी बहुत ख़राब है। अगर चाहते हैं लोग तो एक सेट बना के भी इस मूवी का ज़्यादा लोकेशन अच्छा प्रूफ कर सकते थे। मैं इसमें आपको एक kgf movie का एक क्लिप के बारे में बताना चाहूँगा, जिसमें आपने देखा होगा कि स्क्रीन ब्लैक होती है, वाइट होती है, ब्लैक होती है, वाइट होती है, लेकिन कुछ देर के लिए होती है। लेकिन इस मूवी में एडिटर ने शुरू से लेकर अंत तक एक ही चीज़ किया है, स्क्रीन ब्लैक हो जाती है फिर वाइट हो जाती है, फिर ब्लैक हो जाती है तो वाइट। कुछ समय के लिए तो अच्छा लगता है, लेकिन जब वो चीज़ें चलती रहती हैं बराबर, आपको एकदम वो चीज़ें बहुत बुरी लगेंगी, आपको मन करेगा कि क्या दिखा रहे हैं हम। अब आ जाते हैं इस मूवी के एक्टर्स के बारे में। मेन लीड में है उपेंद्र, श्रेया शरण, और छोटे छोटे कैमियो में हैं sudeep किच्चा और शिव राजकुमार। अब आ जाते हैं इस मूवी के पॉजिटिव और नेगेटिव के बारे में। पहले मैं आपको इस मूवी के पॉजिटिव बताता हूँ। पॉजिटिव में इसका इस मूवी का विज़न ही कह सकते हैं कि इस मूवी का विज़न अच्छा था। इस मूवी के एक्टर्स अच्छे हैं, एक्टरों ने अपनी एक्टिंग बहुत अच्छी की है। इस मूवी में श्रेया सरन ने एक्टिंग बहुत अच्छी की है। अब आ जाते हैं इस मूवी के नेगेटिव पॉइंट में, जो बहुत सारे हैं। पहला तो इसका ज़्यादा बी जी एम आई, इसका वी एफ एक्स सही नहीं है, kgf से इसने कॉपी करने की कोशिश की है, इसकी हिंदी डबिंग अच्छी नहीं है, और जो हीरो की एक्टिंग तो ठीक लेकिन हीरो के साथ के जो कैरेक्टर है उनकी एक्टिंग बहुत ही बुरी लगती है, ऐसा लगता है कि वो ओवर एक्टिंग करते हैं। इस मूवी में एक चीज़ और है, इसमें काफ़ी सारे स्लो मोशन दिखाए गए, लेकिन वो स्लो मोशन इतने बार बार दिखाए जाते हैं कि आपको स्लो मोशन फिर अच्छे नहीं लगते हैं। अब आता है सवाल कि आपको इस पिक्चर को देखना चाहिए कि नहीं। नहीं, उन लोगों को तो नहीं देखना चाहिए जो इसे kgf जैसा माल समझ के देखने जा रहे हैं। अपने पैसे बचाएं और कहीं और लगाएं। और वो लोग जो एक साउथ की मूवी देखना चाहते हैं, मासी एक्शन और लार्जर देन लाइफ वाली मूवी देखना चाहते हैं, वो इस मूवी को जाके ज़रूर देख सकते हैं। और एक और खुशी की बात बताएं आपको,
बताना बताना बता भाई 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 मेरा भाई बताना भाई प्लीज प्लीज बताना मेरा बता बता बता।
तो सुन के क्या करेगा यार, तू क्या करेगा? अच्छा अच्छा।
इस मूवी का सेकंड पार्ट बनने वाला है।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
कुछ भी कुछ भी।
सो फ्रेंड्स, इस मूवी का रिव्यू कैसा लगा आपको, इसको आप कमेंट करके मुझको बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए और प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट कर दीजिए, प्लीज़ प्लीज़, बहुत बहुत ज़रूरत है आप लोगों की। और हाँ, वीडियो में जो भी प्रॉब्लम है आप मुझको कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा और मैं कोशिश करूँगा उसको सुधारने की। Thank you, bye bye, take care.